Assalamu alaikum, welcome to vlogs by me उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खारियत से होगे अलहम्दलिल्ला मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ ये क्लिप सुबा में मैंने बनाया था, बारिश हो रही थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए और अभी है दुपहर का वक्त हम लोग आ गए है अपने न्यू घर जो कि है अंडर कंस्रुक्शन अभी नहीं इसमें काफी काम बाकी है तो हम लोगों ने जिस्ट ऐसे ही विजट करने के लिए आया था क्योंकि जब से काम स्टार्ट हुआ था था ना इस लौट के उपर हमने नहीं देखा था कि क्या हो रहा है और कैसा बन रहा है और अभी भी हम आ गए थे तो हमें कुछ खास समझ नहीं आ रहा था स्ट्राइब ने किया है वीडियो को लाइक कर लीजिएगा क्योंकि यही एक मोटिवेशन होती है मेरी वीडियो बनाने की और आप लोग उनके साथ शेयर करना था कि मैंने व्लॉगिंग क्यों स्टार्ट की है एक्चली मैं जो है ना औरेड़ी जो सबा है सबा का जहान उनकी वीडियो देखती थी और मैंने उनसे मोटिवेशन ली है अलाद आला ने उन्हें कितना कामियाब किया है माशाला माशाला और वो हैं इस काविल के जो हैना सब उन लोग को बसंद करते हैं और मैं उनकी एक फैन हूँ और इसी तरह से जो हैना मैंने भी उनसे मोटिवेशन ले करना यह अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है और उमीद करती हूँ कि मैं भी एक दिन कामियाब होंगी बसा आप लोग उने मुझे सपोर्ट करना है और वो सपोर्ट होगी आप लोग चैनल सब्सक्राइब करेंगे मेरी वीडियो लाइक करेंगे शेयर करेंगे और कमेंट्स करेंगे अच्छा जी उसके बाद हम लोग आ गए थे पार्क यहां जो है पास ही एक छोटा सा पार्क था और मैं यहां पर संसेट देख रही थी काफी अच्छा व्यू आ रहा था और बच्चों जो है ना मुक्तलिफ जूलों के उपर अपना जो शोक है वो पूरा कर रहे थे और उ जूलों से वो था कि बस उन्होंने स्लाइड लेनी है और जो भी पिंक जूले हैं वो सारे इन्होंने ना हर किसम के लिए और यह देखें इनके भाईजान जो है इन्हें अच्छे से जूला रहे हैं और माशा अला माशा बच्छीयां बहुत खुश हैं और जूल रही है सब कुछ खतम हो चुका है सब ने बहुत मज़े से जो है ना पेट भर के खा लिया है और उसके बाद ना हम लोग वॉक करके ही घर गए घर हमारा है भी पास ही यहां पर शॉप के करीब ही था तो हमने सुचा चलें वॉक करके जाते हैं ताकि जो हमने खाया है वो थोड़ा बहुत हजम भी हो जाएगा और खाने के बाद वैसे भी वॉक करना अची बात है तो बस हम लोग वॉक करते हुए जो है ना अपने घर जा रहे है और साथी साथ बचे का फिक्चा आगे थे और जब घर आये ना तब हमारे लिए भाई जो है आइस क्रीम लेके आये वे थे उस वक्त तो हम लोग काफी फुल थे तो हमने सब कुछ फ्रीजर में रख दिया था और फिर काफी लेट नाइट जो है ना हमें याद आया कि हमारी आइस क्रीम पड़ी हुए है और हम सब ने जो है ना इंज्वाई की आइस क्रीम और आई होब कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और चैनल सब्स्राइब कर देजेगा अलाहाफेज